आज हम चर्चा करेंगे असम्बली एलेक्शन्स में पाँच राज्यों में से राजस्तान की सबसे बड़ा राज्य भूफल के शेत्र के हिसाब से एक ऐसा राज्य जहां पर हिंदी बेल्ट बहुत स्ट्रॉंग माने जाती है भारती जंतापाटी का गड़ भी कैलाया गया है राजस्तान और एक ऐसा एक ऐसा राज्य जो हर पांच साल बाद अपनी असम्बली एलेक्शन्स में परिवर्तन के लिए बहुत जादा मशूर हो रहे हैं यहां के लोग डवलिप्मेंट पसंद लोग हैं और यह किसी ऐसे विक्ति को वोट जरूर करते हैं जो उनके लिए ते Гर्म को हम बात करेंगे वसंदर्हाराजे जी की riders की और इसके अलावा दो बहुत खास चहरे से सच्छन पाइलट जी, राजश्पा यहां जी के सुक्त्र! और सात बर सात में बात करेंगे अशोगहलूद की राजस्तान के जाद्यूगर, जो संभामना हमें नजर आती है भारती जंता पाटी की स्थापना की कुंडली से 6 अपरे लूली स्वस्थी सुभह 11 बच्च कर 40 मिनिट चंद्रमाह की महादेशा चल रही है चंद्रमाह यहाँ पर नीच का होकर के छटे भाव में बठावा है बहुत ज़्यादा शुब इस्थी नहीं भारती जंता पाटी के लिए स्थापना दिवस की कुंडली के अनुसार लेकिन कुंडली में कुछ ऐसे योग बनते हैं सूर्य का इस कुंडली में पराक्रमें शोग करके दस्पें भाव में बैठना बहुत ही फैंटास्टिक है लेकिन इस कुंडली में कहीं न कहीं थोड़ी बहुत जरूर संभावना है और यह संभावना जो है बिगड़ने के काम की यह 15 दिसंबर 2018 तक बहुत ज़ादा है और उसके बाद भी यह जो संभावना है यह जहां जीत के संभावना बनती है वो जो समय है चंद्रमा में मंगल का है क्योंकि मंगल इस कुंडली में तीसरे भाव में बैठावा है तो 9 मार्च के बाद में समय फिर भी भाजापर के लिए कुछ हद तक भैतर वरतमान समय में भ जनवरी 1978 दोपहर को ग्यारा बच कर 69 मिनट पर और मीन लगने का चार्ड बना है गुरू चौते भाव में है गुरू बहुत शुब इस कुंडली के लिए गुरू में शुक्र का अंतर भी चल रहा है और यह अंतर जो है 2019 सेप्टमबर तक चलेगा शुक्र इस कुंडली में द और साथ बसाथ के अंदर जो इलेक्शन का समय है तीन ओक्टोबर 2018 से 6 मार्च 2019 तक लाब की स्थिति में जरूर है कॉंग्रिस जरूर और उसके बाद में 6 मार्च 2019 से लेकर के 27 जुलाई 2019 के बीच में जैसे ही बुद्ध का प्रत्यांतर लगेगा बुद्धिस कुंडली में बाधक है तो ये थोड़ी सी समस्य मान स्थिति फिर से कॉंग्रेस के लिए आ सकती है लेकिन अभी लाब की स्थिति जरूर कॉंग्रेस के लिए खुशबरी है कॉंग्रेस के लिए और ऐसी संभावना भी हम व्यक्त करते हैं कि कही न कहीं पांच राजों में से दो से तीन कॉंग्रेस सरकार अपनी बनाने में सक्षम हो पाईगी बात करते हैं वसंदरा जी की कुंडली की मुखे मंतरे राजस्तान राउ की महादशा चल रही है इस कुंडली पर अभी वरतमान समय पर और राहू में गुरू का अंतर है जो रहेगा 30 जन्वरी 2020 तक जब से गुरू जो है वो भी नीच का है लगनेश और लेकिन लगन में बठावा केतू इनको कभी सत्ता के पास ले आता है कभी सत्ता से बिलकुर दूर ले जाता है वरतमान में राहू की महादशा जो ऐसा दिखाती है कि 30 जन्वरी 2020 तक राहू में गुरू का जो अंतर है वो बहुत ज़ा है शोकर के नक्षत्रम है लेकिन रिजल्ट जो है वो शनी के दे रहा है और शनी यहाँ पर जो हमें दिखाई दे रहा है चौथे घर का शनी उच्चका बैठा हुआ है जो बहुत बड़ी पॉलिटिकल लेविल को इंडिगेट करता है और यह ठीक भी है काफी हद तक इस साड़े सती चल रही है साड़े सती का लास्ट फेस इनका और उस बहाफ पर अभी मुश्किल समय बात करते हैं सचन पाइलेट जो कॉंगरिस का फेस रहे हैं और इनके कुंडली अगर हम डिसकस करते हैं तो 7 सितंबर 1977 जो इनकी बड़ डिटेल समय मिली है उस बहाफ पर और और एक ऐसा चहरा जो बहुत ज़ादा विशेश है राजस्तान के लिए इस कुंडली के अंदर गचकेसरी योग बनता है लक्षमी नारानी योग बनता है शनी जो है इस कुंडली में बार्में भाव में बठावा है और बहुत भैतरी निशनी बार्में भाव का शनी व्यक प्रक्रम का स्वामी रीगेन कर सकते हैं बिलकुल रीगेन कर सकते हैं और लेकिन इस कुण्ली के अंदर एक पाश दोश नाम का दोश भी है रहूर के तू उच्चका है और कालसर वियुग भी बनता है तो कुछ अद्तक इस्तिति ऐसी जरूर हो सकती है कि हाँ मंत्रिपद है इस कुणली में बहुत अच्छे योग हैं, पहले भी ये केंदरी मंतरी रह चुके हैं, केंदरी राज्य मंतरी, और समय बहुत शुब, हर लिहाजे से बहुत भेतर कुणली, बात करेंगा अशोगहलोजी की कुणली की, अशोग घहलो जी की चार्ट भैतरीन है 3 मई 1951, सुबह नौ बचकर 50 मिनिट का इनका जन और जोद्पुर राजस्ता इनका जन बहुत ही भैतरीन दुई सभाव लगने के कुंडली गच के स्री योग बनता है दस्वे भाव में लेकिन गुरु और चंद्रबाद दोनों ही दस्वे भाव में विशकारी कहलाते है शनी का चौथे भाव में बैठना सूर्य का उच्च होना और सूर्य का पराक्रमेश होकर उच्च होना इनको बहुत पोपिलर बनाता है बुदा दिथ्य योग बनता है भाव नंबर ग्यारा में शुक्र का स्वेराशी में होकर के बारवे भाव में बैठना बहुत शुपकारी है वर्तमान समय के अंदर मंगल की महादेशा मंगल की महादेशा में सूर्य का अंतर 11 जनवरी 2019 तक और मंगल इसकुंडली के अंदर लाभेश के स्वामी है छटे भाव के भी स्वामी है तो लाभ भी होगा और शत्रू खुद के काटेंगे और खुद शत्रू उससा द्वारा पीड़त भी हो सकते हैं ऐसी बहुत जादा संभावना है कि जो समय इनका चल रहा है 21 दिसंबर 2018 तक जब इसकुंडली के अंदर ऐसी स्थिती बनेगी उस समय पे केतु का अंतर आ रहा है 14 दिसंबर 2018 केतु इसकुंडली में पराकरम के स्वामी है डी 10 में छटे के बैठे हुए तो संभावना comparatively बराबर है सचन पैलिट की कि इनकी और सचन पैलिट की कुंडली बिल्कुल बराबर बराबर बोलती है लेकिन अगर इनको comparison किया जाए दोनों कुंडलियों को वसंदरा जी के साथ में तो इनकी कुंडली का पक्ष जो है वो बहुत भारी पढ़ता है इसलिए संभावना हम ये लगाते हैं कि राजस्तान में गठ जोड की राजनीती हो रही है कोई भी government शायद फुल फॉर्म में ना आए और अगर आएगी तो ऐसी संभावना ज़रूर है कि Congress को अपरेज है कुल मिलाकर सत्ता जो है संभावना ऐसी है कि Congress के पक्ष में जा सकती है अशो गहलो जी और सचनपालेट जी के कुंडली के बिहाफ पर